नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से अड़तीस उनतालीस chest blouse cutting and stitching. तो ये वीडियो मैं आपके कहने पे बना रही हूँ अड़तीस और उनतालीस चेस्ट का। अगर आप चाहें तो इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। जो आरोमल और शोल्डर है वो सेम रहेंगे। तो सबसे पहले देखिए हम कपड़े को देखते हैं। इसके लिए हमने जो कपड़ा लिया है वो प्लेन कपड़ा लिया है, देखिए इस तरीके से, लेकिन इसमें पत्तियाँ बनी हुई हैं, तो उसके लिए हमें ये पत्तियों को देख के कटिंग करना है। अब देखिए इस तरीके से कटिंग करना है हमें कि पत्तियां है ना वो एकदम सीधी आए। तो इसको ऐसे रखेंगे, जैसे पहले हमें पीछे का निकाल लें फिर आगे का निकाल लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि कुछ कपड़े ऐसे भी होते हैं जो डिजाइन के होते हैं, उसके हिसाब से भी हमें कटिंग करनी है। एकदम प्लेन कपड़ा होता ना तो हम आगे और पीछे के दोनों पल्लर इस तरीके से निकाल लेते तो वो भी आसान रहता है। लेकिन अगर कोई कपड़ा डिजाइन का है तो उसको कैसे निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे डिजाइन बनी हुई है, पत्तियां बनी हुई हैं, तो हमें इस तरीके से लंबाई में कटिंग करना है। तो देखिए पहले सबसे पहले हमें इसकी जो लंबाई है वो लेनी है। तो यहाँ पे देखिए डेढ़ या दो इंच लेंगे, वो लेंगे हम नीचे सिलाई के लिए। एक इंच की यहाँ पे सिलाई आ जाएगी, आधा इंच का ऊपर शोल्डर पे सिलाई आएगी। तो इसके बाद हम यहाँ पे देखिए लंबाई लेंगे, तो हमें Blouse की लंबाई चौदह इंच की रखनी है। चौदह इंच ये हो गया। अब हम जैसे इसका डीप गला बनाएंगे तो शोल्डर लेंगे वो साढ़े पाँच इंच के लेंगे। यहाँ पे देखिए साढ़े पाँच इंच लिया है मैंने। आरोमल लेंगे वो लेंगे छः इंच। अब हमें चेस्ट का निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पे हमारी चेस्ट है अड़तीस या उनतालीस। तो देखिए हम चेस्ट जैसे नाप लेंगे, यहाँ पे उनतालीस ले रहे हैं। देखिए इस तरीके से इंची टेप को करना है हमें डबल। आसान और सरल तरीका है। जब भी आप चेस्ट का नाप लें उसके बाद इसको ऐसे करना है डबल। तो ये चार हो गए, तो इस तरीके से हमें रखना है। तो यहाँ पे ये उनतालीस है, तो ये निशान आ गया। अगर आप अड़तीस चेस्ट का बनाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये अड़तीस है, तो ऐसे रखना है और इसको ऐसे करके तो यहाँ पे रखना है। बस ऐसे निशान लगाना है आपको इस तरीके से। उसके बाद देखिए आरोमल और शोल्डर सेम रहेंगे, इसी तरीके से आपको नाप लेना है। अब यहाँ पे हम डेढ़ इंच ले लेंगे सिलाई के लिए, इसको ऐसे जोड़ना है। उसके बाद देखिए ढाई इंच गले की चौड़ाई, गले की लंबाई लेंगे हम यहाँ पे दस इंच, चौकुटा निशान। उसके बाद देखिए ऐसे गोलाई। अब देखिए प्लेट का निशान हमें यहाँ पे लगाना है एकदम बीच में, इस तरीके से प्लेट का निशान लगा लेंगे। इसकी लंबाई रखेंगे प्लेट की, वो रखेंगे हम छः इंच।
यहाँ पे जो भी छोटा बड़ा हो रहा है उसको भी बराबर कर लें। ये हो गया। अब इसके बाद हमें आगे का पल्लर निकालना है। तो देखिए यहाँ पे तो ये चेस्ट तो बराबर आ जाएगी, लेकिन पत्ती को देख के हमें कटिंग करना है। हम इसको ऐसे नहीं रख सकते हैं क्योंकि फिर ये पत्ती उल्टी हो रही है। तो यहाँ पे देखिए हम ऐसे रख सकते हैं कपड़े को या ऐसे रख सकते हैं। उसके लिए पहले हम यहाँ पे तीरे की कटिंग कर लें कितना है। तो यहाँ पे ग्यारह इंच है, तो यहाँ पे पहले हम तीरे का कपड़ा निकाल लें। तो देखिए चेस्ट के लिए तो हमें यहाँ पे बराबर आ गया है कपड़ा, यहाँ पे निशान लगा लेंगे ऐसे, लेकिन हमें यहाँ पे लंबाई लेनी है। तो देखिए चेस्ट के हिसाब से हमें लंबाई लेनी है, तो हम यहाँ पे लंबाई रखेंगे, तीरा ऊपर की साइड ना जाए, तो हम यहाँ पे लेंगे साढ़े तेरह इंच। आधा इंच हमें यहाँ पे कटिंग करना है आरुमल का। अब देखिए यहाँ पे लेंगे ढाई इंच गले की चौड़ाई, गले की लंबाई लेंगे हम यहाँ पे छः इंच यहाँ पे गोलाई में। अब देखिए एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है और तीरे का अच्छा सा शेप बनाना है, देखिए इस तरीके से। अब टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे दस इंच पे, ये बराबर रहेगा। अड़तीस उनतालीस चेस्ट के लिए बराबर है। अगर आप चाहें तो इसको चालीस में भी बना सकते हैं, यही निशान रहेंगे सेम। अभी टक्स का निशान हो गया। अब जैसे हम उनतालीस चेस्ट का बनाएंगे तो यहाँ पे हमें साढ़े नौ इंच लेना है। अब इसके बाद हम इसको आधा करेंगे, जो नीचे की प्लेट है वो बराबर आनी चाहिए हमारी। यहाँ पे ये हमारी प्लेट हो गई। इसके बाद दो इंच की दूरी रखेंगे, दो इंच की दूरी यहाँ पे भी, और एक निशान हमारा यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे कैंची का कट ये हो गया आगे का। अब देखिए तीरा हमें कैसे रखना है, इसको ऐसे और इसको ऐसे। अब देखिए इसको ऐसे रखने के बाद हमने तीरे की भी कटिंग कर ली। अब हमें बाजू निकालनी है।
अब देखिए इसका भी डिजाइन ऐसे ही है, तो ये डंडी है वो नीचे की साइड आएंगी। अब देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो साढ़े सत्रह इंच है। कपड़े को हमें ऐसे करके डबल करना है। अब यहाँ पे कपड़े को हम पहले दो इंच यहाँ पे लेंगे तुरपाई के लिए। उसके बाद जो हमारी लंबाई है वो रखेंगे। तो हमारे जो Blouse की लंबाई रख रहे हैं हम बारह इंच, तो तैयार हमारा ग्यारह इंच रह जाएगा। तो ग्यारह इंच की हमारी ये तैयार रहेगी बाजू। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे चार इंच पे। तो चार इंच पे हम इसलिए लगा रहे हैं निशान क्योंकि इसकी जो चौड़ाई है वो कम है, साढ़े सत्रह इंच है। तो इस तरीके से हम कटिंग करेंगे चार इंच पे, तो ये आरुमल में बराबर आ जाएगी। एक अच्छा सा शेप देंगे हम इसको इस तरीके से। अब देखिए कुछ लोग बोलते हैं कि आप आगे का जो पल्लर है उसकी बाजू की कटिंग नहीं करते हैं। तो देखिए मैं इसलिए कटिंग करके नहीं आपको बताती हूँ कि अगर आप यहाँ पे कटिंग करेंगे और आपने गलती से इसको पीछे की साइड जोड़ लिया तो Blouse खराब हो जाएगा, पीछे की साइड एक खिंचा खिंचा सा रहेगा। तो जो आगे का पल्लर होता है ना उसमें मैं आरोमल की कटिंग कर लेती हूँ। आगे का जो पल्लर होता है उसमें हम कटिंग करके आपको बताते हैं ना कि झोलना है यहाँ पे, तो वो इसलिए ही बताते हैं कि अगर बाजू की कटिंग नहीं करेंगे आप तो झोल नहीं आएगी। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे आधा इंच की कटिंग कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, लेकिन मैं नहीं करती हूँ क्योंकि जो नए लोग हैं वो गलती से अगर इसको पीछे की साइड जोड़ लेंगे तो वो खिंचा खिंचा सा हो जाएगा। अगर आप इसकी स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके मैंने पूरी परफेक्ट अच्छे से बताया है एक एक चीज के टक्स हमें कैसे डालने हैं, कैसे हमें Blouse की एकदम बराबर फिटिंग आनी चाहिए, वो भी सब मैंने बताया है। तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप इसकी स्टिचिंग देख लें। स्टिचिंग सबकी सेम होती है, बस आपको ध्यान रखना है किस तरीके से हमें स्टिचिंग करनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, प्लीज मुझे सपोर्ट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।